सुबह breakfast में सबकी यही टेंशन रहती है कि क्या बनाए जो टेस्टी भी हो, हेल्दी भी हो और इंस्टेंट भी बन जाए। तो कुछ ऐसी ही रेसिपी मैं आपके लिए लेके आई हूँ गाइस, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर ही देखिएगा। मैंने यहाँ एक कप सूजी ली है सेमोलिना, उसी कप का आधा कप मैंने दही लिया है और आधा कप इसमें पानी डाल देंगे। सारा मेजरमेंट इसी कप से हम करेंगे, आप कटोरी से भी कर सकते हैं। ये देखिए मैंने आधा कप इसमें पानी डाल दिया है और आधा कप मैंने दही डाल दिया है। घर का जमाया हुआ दही है, अगर आपका दही खट्टा है तो थोड़ा कम कर सकते हैं। इनको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और ढक कर थोड़ा सा पाँच से दस मिनट का इसे रेस्ट दे देंगे ताकि सूजी है हमारी अच्छे से फूल जाए। तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ दो आलू लिए हैं, बॉईल किए हुए आलू हैं ये। अब इनको हम अच्छे से मैश कर लेंगे, बिल्कुल भी गुठलियाँ इनके अंदर नहीं रहनी चाहिए। वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है गाइस, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर ही देखिएगा। ये देखिए आलू मैंने मैश कर लिए हैं। अब इसमें बारीक कट करके एक टमाटर डाल देंगे, एक बारीक कट करके इसमें प्याज डाल देंगे। हरी मिर्च अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं, मैंने एक हरी मिर्च इसमें डाली है। अब कुछ फ्रेश हरे धनिए के पत्ते इसमें डालेंगे बारीक कट करके। मैंने इसमें तीन चम्मच हरे धनिए की डाली है। कुछ मसाले ऐड करेंगे जैसे ब्लैक पेपर पाउडर, थोड़ा सा साल्ट ऐड करेंगे, साथ ही भुना जीरा पाउडर ऐड करेंगे। और यहाँ मैंने थोड़ा सा चाट मसाला लिया है और धनिया पाउडर लिया है। अब इन्हें अच्छे से हम हाथों से मिक्स कर देंगे। ये देखिए गाइस, हाथों से हम अच्छे से इन्हें मिक्स कर देंगे सारे मसाले। मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब यहाँ हम लेंगे तीन कटोरी। ये देखिए तीन कटोरी मैंने यहाँ ले लिया, आप कोई भी साइज़ की ले सकते हैं। ऑयल या घी से हम ग्रीस करेंगे, जहाँ तक आप हो उसके घी ही यूज़ करना, क्योंकि घी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो हल्का हल्का मैंने घी से इसे ग्रीस कर लिया है। यहाँ हमारी 10 से 15 मिनट हो चुकी है, सूजी भी अच्छे से हमारी फूल चुकी है। जो बैटर है हमारा थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है, तो थोड़ा सा पानी और इसमें हम ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी हमारे बैटर की होनी चाहिए। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब मैंने यहाँ लिया है इनो, आप बेकिंग सोडा भी इसमें डाल सकते हैं। मैंने कंप्लीट पाउच इसमें नहीं डाला है, थोड़ा सा ही इनो डाला है और थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से इसे हम मिक्स कर देंगे। बैटर हमारा बिल्कुल हल्का हो चुका है। और ये कटोरी है ना, इनमें हम एक एक चम्मच भर के बैटर डाल देंगे। ये देखिए तीनों ही कटोरियों में हम बैटर है सूजी का वो डाल देंगे। बस थोड़ा थोड़ा बैटर ही इसमें डालेंगे गाइस, ज़्यादा बैटर हमने बिल्कुल भी नहीं डालना है। ये देखिए बिल्कुल एक एक डेढ़ डेढ़ चम्मच मैंने इसमें बैटर डाला है। अब जो स्टफिंग हमने आलू की तैयार की थी ना, उसकी छोटी छोटी हम टिक्की बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से गोल गोल मैंने इसकी टिक्की बना ली है और बिल्कुल सेंटर में हम इसके कटोरी के हम इसे रख देंगे। ये देखिए इस तरह से कुछ टिक्की बनाएंगे और सेंटर में इसके रख देंगे। ऊपर से दोबारा से हम बैटर बना देंगे और इसे कवर कर देंगे। ये देखिए तीनों ही कटोरियों में हम बैटर डाल के इन्हें कवर कर देंगे। एक कप सूजी में हमारे ये तीन नाश्ते बनकर तैयार हो जाएंगे।
और ऊपर से थोड़ा सा और फ्लेवर देने के लिए मैंने रेड चिली पाउडर स्प्रिंकल कर दिया है। ये देखिए, ताकि हमारा जो नाश्ता है वो दिखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगे। और छोटे बारीक कट करके मैंने इसके ऊपर हरा धनिया भी स्प्रिंकल कर दिया है। कढ़ाई में गर्म पानी होने के लिए मैंने पहले ही रख दिया था। जब बॉईल आने लग जाए तो इस तरह की कोई छलनी लेंगे और इसके ऊपर हम लगा देंगे। आप चाहो तो कोई स्टैंड वगैरह लगा के कोई प्लेट भी रख सकते हैं। और ये देखिए तीनों ही कटोरियाँ मैंने इस छलने के ऊपर रख दी हैं। ऊपर से अच्छे से हम ढक देंगे ताकि भाप इसके अंदर बन जाए। बिल्कुल ही लेस ऑयली हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार होगा। बस कटोरी ही हमने ग्रीस की थी। और ये देखिए बिल्कुल 10 से 15 मिनट में लो फ्लेम पे इसे पकाना है। बहुत ही अच्छे से हमारा नाश्ता बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है। ये देखिए मैंने नाइफ़ डाल के दिखाया है, बिल्कुल क्लीन नाइफ़ हमारा निकल रहा है। नाश्ता थोड़ा ठंडा होने के बाद इसे हम नाइफ़ से साइड से ऐसे करते हुए निकाल लेंगे। बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में तो इतना लाजवाब है ना गाइस। अगर आपने एक बार बना लिया तो इसे बार बार बनाओगे। ये देखिए बहुत ही ईजिली हमारा नाश्ता प्लेट में हम निकाल लेंगे तीनों ही कटोरियों का। और दिखने में ये देखिए कितना खूबसूरत है, साथ ही खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसे आप ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं या सॉस के साथ खा सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छे से फ्लफी बना है और बिल्कुल दानेदार और बहुत ही टेस्टी नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ही ट्राई करना। तो ये देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कितना अच्छे से हमारा पक चुका है। सूजी हमारी बहुत जल्दी पक जाती है, अंदर से भी बिल्कुल ही टेस्टी बना है। तो आप इसे ज़रूर ही ट्राई करना और पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।